हेलो दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं global conflict. दोस्तों, आप लोग आए दिन सुनते होंगे कि चाइना की तरफ से बड़े संख्या में एयरक्राफ्ट कैरियरों को बनाने का प्रोजेक्ट रखा गया है, जिनमें से कुछ एयरक्राफ्ट कैरियरों को फ्यूचर में indian ocean में भी डिप्लॉय किया जा सकता है, जबकि indian navy को इन एयरक्राफ्ट कैरियरों को काउंटर करने के लिए कम से कम 3 एयरक्राफ्ट कैरियरों का जरूरत है। पर फिलहाल इंडिया के पास एक एक्टिव एयरक्राफ्ट कैरियर और एक अंडर कंस्ट्रक्शन एयरक्राफ्ट कैरियर है। पर दोस्तों, indian navy के लिए तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर बनाने से पहले ही चाइनीज एयरक्राफ्ट कैरियरों को तबाह करने के लिए इंडिया की तरफ से और एक Plan में काम किया जा रहा है और इस Plan का नाम है नेक्स्ट जनरेशन का मिसाइल बोट। दोस्तों, इंडिया की तरफ से जो मिसाइल बोट बनाने का प्रोग्राम रखा गया है, इस प्रोग्राम के तहत मिसाइल बोटों को ऐसे करके बनाया जाएगा कि ये एंटी सरफेस और एंटी शिप दोनों ही रोल को निभा पाए। जबकि दूसरे तरफ अगर देखें तो ट्रेडिशनली मिसाइल बोटों को एंटी शिप रोल के लिए ही बनाया जाता है। इससे पहले इंडिया के द्वारा रशिया से बनाया हुआ मिसाइल बोटों का ही इस्तेमाल किया जाता था, जिसे 1971 के लड़ाई के समय इस्तेमाल करके पूरा का पूरा कराची पोर्ट को ही बर्बाद कर दिया गया था। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ये दुनिया के इतिहास का पहला बार ऐसा हुआ था कि मिसाइल बोट जिसे असल में एंटी शिप रोल के लिए बनाया गया था और जिसमें एंटी शिप मिसाइलों का ही इस्तेमाल किया जाता था, उसका इस्तेमाल करके जमीनी टारगेट को ध्वस्त किया गया था। जबकि इसके बाद इन मिसाइल बोटों को लेकर indian navy में किलर स्क्वाड्रन नामक एक यूनिट का भी गठन किया गया, जबकि बाद में इन मिसाइल बोटों की जगह नेवी में कॉर्बेट जहाज ने ले लिया। पर कॉर्बेट जहाज मिसाइल बोटों के आकार से थोड़ा बड़ा होने की वजह से ये अपने कार्य क्षमता में तो सही है, लेकिन नेवी द्वारा इसे मिसाइल बोट के हिसाब से इस्तेमाल करना संभव नहीं हो पाता। इसीलिए नेवी की तरफ से 6 मिसाइल बोट बनाने का एक नया प्रोजेक्ट को रखा गया। प्रोजेक्ट के तहत जो 6 जहाजों को बनाया जाएगा, इसका आकार 2000 से 2500 टन के बीच में होना चाहिए और इसमें 8 वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम मतलब मिसाइल लॉन्च करने का ट्यूब होना चाहिए, जिसमें खास करके इंडिया द्वारा ही डेवलप किया हुआ एंटी शिप एंटी सरफेस मिसाइलों का इस्तेमाल किया जाएगा। इन मिसाइलों में इंडिया का निर्भय मिसाइल भी हो सकता है, जो 1200 किलोमीटर रेंज का एक anti ship land attack cruise missile है, जबकि इसके अलावा ब्रह्मोस मिसाइलों के एंटी शिप और लैंड अटैक दोनों वर्जनों को ही रखने का बंदोबस्त होगा। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि हाल ही में ब्रह्मोस मिसाइल के ब्लॉक 4 वर्जन को परीक्षण किया गया था, जिनमें 300 किलोग्राम के वॉरहेड के साथ मिसाइलों को एंटी एयरक्राफ्ट रोल में ट्रायल किया गया था। और इन मिसाइलों में इतना डिस्ट्रक्टिंग पावर है कि ये एक ही बार में एक बड़े भारी भरकम एयरक्राफ्ट कैरियर को भी ध्वस्त कर सकता है। इसके अलावा हाल ही में रशिया के साथ इन मिसाइलों को लेकर रेंज बढ़ाने का एक नया समझौते के ऊपर हस्ताक्षर हुआ है, जिसकी वजह से इन मिसाइलों का रेंज अब 600 किलोमीटर तक हो सकता है, जबकि एक्सपर्टों का यह भी मानना है कि मिसाइलों का रेंज 600 नहीं बल्कि 800 किलोमीटर तक बढ़ाया जाएगा। तो कुल मिला के indian navy के पास ब्रह्मोस मिसाइल के नाम पे एक खतरनाक long range carrier killer missile आने जा रहा है, जिसे इन मिसाइल बोटों में फिट करने के बाद ये चाइनीज नेवी के एयरक्राफ्ट कैरियरों के लिए indian ocean के अंदर एक कैरियर किलर बनेगा।
दोस्तों इसके अलावा Indian Navy के ये मिसाइल बोटों को फास्ट और स्विफ्ट अटैक के लिए डिजाइन किया जा रहा है, जिसके लिए इसका गति भी तेज रखा जाएगा। साथ ही साथ रडार सिग्नेचर को भी कम करने के लिए जहाजों को स्टेल्थ डिजाइन के साथ साथ स्टेल्थ कोटिंग और स्टेल्थ मटेरियल के साथ डिजाइन किया जाएगा। दोस्तों एक्सपर्टों की तरफ से ये भी बताया गया है कि इन मिसाइल बोटों में रडार सिग्नेचर कम करने के अलावा सोनार सिग्नेचर कम, एक्वास्टिक सिग्नेचर को भी कम किया जाएगा, साथ ही साथ मैग्नेटिक सिग्नेचर को भी कम करने का बंदोबस्त किया जाएगा। मतलब कुल मिला के इन बोटों को डिटेक्ट करना लगभग नामुमकिन होगा, जबकि इनमें जो मिसाइलों का इस्तेमाल किया जाएगा उसे डिटेक्ट करना या फिर उसे मार गिराना भी चाइनीज नेवी के बस में नहीं है। 2015 में ही गवर्नमेंट की तरफ से इन बोटों के कंस्ट्रक्शन के लिए प्राइवेट कंपनियों का चुनाव करने का बात उठाया गया था, जबकि उसके बाद एक $2.2 बिलियन के RFI मतलब रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन भी इशू किया गया था। रिपोर्ट फॉर इंफॉर्मेशन के मुताबिक जहाजों के पास 8 मिसाइलों को रखने के अलावा एक 15 किलोमीटर तक मार करने वाला नेवल गन के साथ साथ क्लोज इन वेपन सिस्टम और क्लोज रेंज में एयर डिफेंस सिस्टम के साथ साथ very short range surface to air मिसाइलों को भी इंस्टॉल करना है। जबकि इस रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन में यह भी बताया गया है कि जहाज को ऑपरेट करने के लिए 80 क्रू के साथ 11 ऑफिसर और 2 ट्रेनिंग ऑफिसर के भी तैनाती का बंदोबस्त करना होगा। साथ ही साथ जहाजों को पूरा पूरी स्टेल्थ के साथ साथ आधुनिकतम भी बनाना है। जबकि रेंज के मामले में भी इन जहाजों का क्षमता नॉर्मल स्पीड में करीबन 5200 किलोमीटर जबकि फुल स्पीड में करीबन 1900 किलोमीटर होना चाहिए। जबकि नेवी की तरफ से यह भी बताया गया है कि जहाजों का नॉर्मल स्पीड करीबन 25 नॉट मतलब 46 किलोमीटर पर आवर होना चाहिए, जबकि मैक्सिमम स्पीड 35 not मतलब 64 किलोमीटर पर आवर होना चाहिए। इसके अलावा जहाज में सेंसर्स के नाम पे passive detection system, fire control radar और एयर डिफेंस रडार भी होना चाहिए। तो दोस्तों कुल मिला के अब चाइनीज नेवी को indian ocean के अंदर तबाह करने के लिए ब्रह्मोस मिसाइल के साथ एक नया मिसाइल कैरियरों को डिजाइन किया जा रहा है, जिसे खास करके ऐसे डिजाइन किया जा रहा है ताकि ये चाइनीज नेवी के जहाजों को साथ ही साथ उसके एयरक्राफ्ट कैरियरों को भी indian ocean के अंदर दफन कर पाए। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि इंडियन नेवी का ये नया मिसाइल बोट चाइनीज नेवी के एयरक्राफ्ट कैरियरों के लिए कितना बड़ा चैलेंज हो सकता है, कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही साथ ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए मुझे इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक में सपोर्ट कीजिए। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और सब्सक्रिप्शन बटन के साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और मेरा वीडियो देखिए सबसे पहले। जय हिंद।